तो आ गया सब कीटों का काल। गोदरेज कंपनी का Rashinban. फूल आने की अवस्था के दौरान मिर्च की फ़सल में एक ही बार में कई प्रकार के कीटों को नष्ट कर देता है। इसका कंटेंट फ्लेक्सोमेटामाइड 3.8 परसेंट और पायरिडाबेन 9.5 परसेंट एस फॉर्म में आता है। इसकी विशेषताएँ बताए तो मिर्च की लगभग 80 प्रतिशत फ़सल कीटों, Thrips, लेपर, हॉपर और माइट्स के कारण प्रारंभिक अवस्था में ही क्षतिग्रस्त हो जाती है। यह उत्पादन मिर्च की फ़सल के लिए तीन प्रमुख कीटों, Thrips, माइट और कैटरपिलर के खिलाफ काम करता है, जो ज़्यादातर फूल आने की अवस्था 45 तो 60 दिनों के दौरान फ़सल पर हमला करते हैं। इसके फ़ायदे जाने तो Rashinban फूल आने के अवस्था के दौरान एक ही बार में मिर्च के कीटों को एक विस्तृत श्रृंखला को ये नष्ट कर देता है। समग्र प्रभावकारिता प्रदान करने के लिए मिर्च के पौधों के सक्रिय फूल चरण के लिए विशेष रूप से इसकी अनुशंसा की जाती है। यानी कि मिर्च की फ़सल के लिए ये काफ़ी बहुत ही अच्छा और रिज़ल्ट वाला प्रोडक्ट है दोस्तों। ये इंसेक्टिसाइड Thrips कंट्रोल के लिए सबसे बढ़िया है। जैसे कि Thrips घुन और कैटरपिलर को कंट्रोल करने के लिए ये काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट है। मात्रा बनाने की विधि प्रति एकड़ 400 मिली, यानी कि 200 लीटर के पानी के लिए 400 मिली एमएल आपको दवा लेनी है। ज़्यादातर मिर्च के फ़सल पर इसके काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट आते हैं फ्लोरा अवस्था में। इसके बारे में ज़्यादा जानकारी जाननी हो तो इसके बारे में ये बातें ध्यान में रखें कि इसका स्प्रे करते वक्त पौधे के नीचे से ऊपर तक हर पत्ते को आपको धोना है और दिन के ठंड हो जिस टाइम पर, यानी कि सुबह या शाम को ही आपको स्प्रे करना है। ज़्यादातर आप शाम के वक्त स्प्रे करेंगे तो ये अच्छा है। तो आपको इसका प्रमाण जो लेना है वो 200 लीटर के लिए 400 सौ तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। वंदे मातरम।